गुरुद्वारा मणिकरण साहिब सिखों के पवित्र तीर्थ स्थानों में से एक है। गुरुद्वारा मणिकरण साहिब हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में 1760 मीटर की ऊंचाई पर पार्वती नदी के तट पर स्थित है। गुरुद्वारा मणिकरण साहिब को गुरुद्वारा श्री गुरु नानक देव जी मणिकरण के नाम से भी जाना जाता है। गुरुद्वारा मणिकरण साहिब सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव जी की यहाँ की यात्रा की स्मृति में बना था। जन्म सखी और ज्ञानी ज्ञान सिंह द्वारा लिखी तवारीख गुरु खालसा में इस बात का उल्लेख है कि गुरु नानक देव जी ने भाई बाला व मर्दाना और पंज प्यारों के साथ यहाँ की यात्रा की थी और इसीलिए पंजाब से बड़ी संख्या में लोग यहाँ आते हैं। इसी स्थान पर गुरु नानक देव जी ने एक चमत्कार किया, जिसका जिक्र भाई बाला ने अपनी पुस्तक में किया है। जब वे यहाँ पर पहुँचे तो उनके पास खाने का राशन तो था, पर पकाने का साधन नहीं था। गुरु जी ने भाई बाला को एक पत्थर उठाने को बोला। पत्थर उठाने पर उसके नीचे से खोलते पानी का चश्मा निकला। गुरु नानक देव जी ने अनाज और चावल एक पोटली में करके खोलते पानी में डालने को बोला। जैसे ही वे अनाज उस गर्म पानी के चश्मे में डाले तो वे गायब हो गए। भाई बाला बड़े दुखी हुए, पर गुरु जी ने उनसे कहा कि वे दुखी ना होवें, बल्कि अरदास करें कि यदि पोटली मिल जाएगी तो वे भगवान के नाम की रोटी निकालेंगे। ऐसी अरदास करते ही पोटली मिल गई। तब से यहाँ पर इस गुरुद्वारे में ऐसे ही लंगर पकता है। ऐसा ही भी कहा जाता है कि गुरु गोविंद सिंह जी ने अपने पंज प्यारों के साथ इस स्थान की यात्रा की थी। मणिकर्ण को अपने गर्म पानी के चश्मों के लिए भी जाना जाता है। इन गर्म पानी के चश्मों में स्नान करना त्वचा के रोगों के लिए बढ़िया माना जाता है। कुल्लू से 45 किलोमीटर दूर स्थित मणिकर्ण पार्वती घाटी में पार्वती नदी के तट पर स्थित है। मनाली से मणिकर्ण करीब 70 किलोमीटर की दूरी पर है और मणिकर्ण पहुंचने के लिए भूंतर से रास्ता कटता है। ऐसा माना जाता है कि गुरु नानक देव जी अपनी यात्रा के दौरान हिमाचल प्रदेश में भूंतर में बिजली महादेव और मंडी आदि अन्य जगहों की यात्रा करते हुए मणिकर्ण पहुंचे थे। तो दोस्तों, आज हमने बात की गुरुद्वारा मणिकरण साहिब के बारे में। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।